बारिशों का मौसम है और बारिशों के मौसम में मज़ा आ जाता है पकोडों के साथ गर्मा गरम हलवे का तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए गर्मा गरम स्वादिष्ट इंस्टेंट बनने वाला ये मूंग दाल हलवा जो की घर पे सबको पसंद आने वाला है मेरी कि इस वीडियो के एंड तक बने रहें और आप देखेंगे कि बिना बेगोए मूंग दाल हल्वा कैसे बनता है स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल सब्सक्राइब करें साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस अपडेट से नोटिफिकेशन के लिए तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इंस्टेंट मूंग दाल हल्वा बनाने के लिए यहां पर आपको लेना आदक कप मूंग दुली दाल चिलका दाल नहीं लेनी है इसको मैंने धोग के अच्छे से सुखा लिया है ध्यान रखेगा भिगोना नहीं है सिर्फ धोना है उसके बाद थोड़ी दिर के लिए इसको सुखा देना है आप चाहें तो सिर्फ इसको पोच के भी यूज़ कर सकते हैं ताकि जो पाउडर है वो न लगा रह जाए इस पे आप फ्लेम ओन करेंगे और इस पर रखेंगे कडाई और साथी साथ इसमें डालेंगे मुंग दुली दाल फ्लेम को लोई रखना है और इसे जादा हम इसे रोस नहीं करना है फ्लेम बन करने के बाद भी इसे कंटेंसरी स्टर करते रहेंगे एक मिनट के लिए अब हम इसे किसी प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेते हैं जब तक कि यह ठंडी होती है हम बाकी काम कर लेते हैं मुंग दाल हलवा बनाने के लिए अब फ साथ ही साथ में डालूңगी काजू, इसको अच्छा से रोस्त कर लेंगे, जब तक कुलाबी रंकर नहीं हो जाता इसकोruit रोस्त करते रहेंगे, भीतिस करते रहेंगे, फ्लेम को रखेंगे लो टूमिडियम पर, इसको roast करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हलवे में एक से दो मिनट लगेंगे आपको इसको roast करने में जब यह roast हो जाएं तो इसमें आप किश्मिष भी आइट कर सकते हैं किश्मिष को पहले मत डालिएगा नहीं तो वो जल सकती है अब जो दाल हमने रोज की थी वो अच्छा से थंडी हो गई है उसे mixy jar में डालेंगे इसे दरदरा पीस लेंगे जादा fine paste नहीं बनाना है हमें आप देख सकते हैं इस वीडियो में किस तरीके से मैंने दरदरा पीस है जादा fine paste बनाने से मूंग डाल हलवे का टेस्ट जो है वो अच्छा नहीं आता है दाने दर पाउडर से best results आते हैं मूंग डाल हलवा के अब जिस कड़ाई में हमने dry fruit source के थे उसी में आड़ करेंगे 12 teaspoon गी इसे melt होने देंगे flame को रखेंगे low to medium पर गी गरम हो जाए तो इसमें मैं आड़ करूँगी 1 tablespoon basin साथ ही मैं इसमें आड़ करूँगी 1 tablespoon सूजी जितना बेसन लियाता है उतनी सूजी लेनी है सूजी बारीक या मोटी आप जैसी मर्जी ले सकते हैं इसे roast कर लेंगे stir करते रहेंगे continuously यह बहुत अच्छी टेप है आपके लिए जब आप सूजी और बेसन डाल के मूंग दल का हलवा बनाते हैं तो बहुत ही दरदरा और टेस्टी बनता है बिल्कुल मार्के स्टाइल जैसा अगर घर पे आपके पैस दोनों में से कोई एक चीज ही तो आप एक चीज का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसको अच्छे से रोस्ट करते रहेंगे फ्लेम को लो ही रखेंगे स्टर करते करते आप देखेंगे कि बबल साने लगेंगे तो यह सूजी और वेसन बुन चुका है अब इसमें आड कर देंगे जो मूंग दाल का पाउडर हमने बनाया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे साथी साथ में इसमें आड करूंगी एक टीस्पून घी उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्लेम को लो टू मीडियम पर ही रखना है पंटेनोस टी स्टर करते जाना है मूंग दाल हलवा बनाते हुए घी का इस्तमाल तो बहुत अच्छ से करिएगा ताकि इसका जो टेस्ट है भरपूरा है आप मान के चलिया आदर कप मूंग दाल के लिए आपको लगेगा आदर कप से थोड़ा सा जादा गी तो इसे भी हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर डाक नहीं हो जाता हलका लाल रंका नहीं हो जाता जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएंगे आप तेकेंगे घी निकलने लगेगा अच्छ से रोस्ट हो गया है यह तो इसमें आट कर दिंगे गरम-गरम 200 ml दूद दूद गरम ही फ्लेम को लो ही रखना है और इसको कंटेनसली स्टर करते रहना है यह जो रेसिपी में आपके साथ शेयर कर रही हूं इंस्टेंट रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है तो जरूर ट्राइ कीजेगा इस रेसिपी को जैसे दूद अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें डाल द हुआ केसर पी ले सकते हैं लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करते जाएगा जो पानी और कलर हमने डाला था वो अच्छे से मिक्स हो चुका है अब एक से डेड़ मिनट कंटेनसली स्टर करने के बाद इसमें मैं आट करूंगी तीन चुथाई कप चीनी जितनी मैंने डाल ली श्टर करते जाना है जैसे जैसे चीनी घुलती जाएगी तो ये अपना पानी चोड़ेगी उसे अच्छे से पकाँ लेंगे चीनी डालें कि दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे, बीच बीच में इसको कवर हटा के आपको चेक करना है कि चीनी नीचे लगे न, ऐसे ही आपको दो बारी करना है, दो से तीन मिनट के लिए ढखना, बीच बीच में चेक करते जाना है, अब देख सकते हैं आप इसका कलर चेंज हो बिल्कुल जैसे market sale में मिलता है हलवा वैसा ही इसको stir करते करते आपको 2-3 मिनट और लगेंगे और ये बिल्कुल ready है खाने के लिए तो इसमें जो अब हमने रोस किये हुए बदाम और काजू थे वो इसमें आड़ कर देंगे और साथ ही साथ मैं एक टी स्पून के करीब पिस्ता आड़ कर दूँगी इसको बारीक मैंने चॉप कर लिया था और वो आड़ कर रही हूँ साथ के साथ बहुत बढ़िया खुश्बू और टेस्ट के लिए इसमें आड़ कर रही है एक चुथाई टी स्पून इलाइची पाउडर तो त्यार है हमारा गर्मा गर्म और स्वादिश मूंग दाल हल्वा बिना दाल भी गोई तो इस इंस्टेंट मूंग दाल हल्वा को ट्राइ करें और मेरे साथ शेर करें अपने सजेशन्स और कमेंट्स मिलूंगी ऐसी ही और टेस्टी टेस्टी डिलिशस रेसिपीज के साथ तब तक के लिए गुडबाई टेक केर डोंट फोगेट टो लाइक शेर और सब्सक्राइब